हेलो स्टूडेंट्स, जर्नी हमारी धीरे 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 आगे की तरफ चल रही है। अनफॉर्चुनेटली कुछ ऐसा मौका मिल रहा है कि ना आप स्कूल में आ पा रहे हैं ना मैं आ पा रहा हूँ, लेकिन फिर भी जो चीज़ नहीं रुकनी चाहिए वो है हमारी पढ़ाई। ना आप रुकेंगे ना हम रुकेंगे। इस जुनून के साथ, इस मोटिव के साथ कि रुकना नहीं है, चाहे कैसी भी किसी भी प्रकार की कोई प्रॉब्लम प्रॉब्लम आती रहे। हम आज अपना एक इलेवेंथ क्लास का नया टॉपिक शुरू करेंगे। टॉपिक का नाम जैसे कि आप देख भी पा रहे हैं, काइनेमेटिक्स। कुछ नया सा वर्ड दिखाई दे रहा है, काइनेमेटिक्स। हालांकि नाइन्थ क्लास में थोड़ा सा हमने इसके विषय में जाना है। ये अपने आप में कहूँ तो शायद फिजिक्स का बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग टॉपिक है और बेस है, कह सकते हैं ना, जिस बेस पे टिका हुआ है फिजिक्स, ये वो चीज़ है। हम लोग बात करते हैं कई बार मैकेनिक्स की, mechanics in the sense motion, कोई कहता है मोशन मैकेनिक्स है, कोई कुछ कहता है। तो काइनेमेटिक्स क्या है, सबसे पहले हम, क्योंकि आज हम काइनेमेटिक्स पढ़ना शुरू करेंगे। छोटा चैप्टर नहीं है, बहुत बड़ा चैप्टर है, बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है, हर तरह से, हर लिहाज से। हम लोगों की जर्नी धीरे धीरे आगे चलती जाएगी और वो चीज़ें हम पढ़ते जाएंगे जो बारीकियां हैं फिजिक्स की। आज के इस चैप्टर में मैं सिर्फ इंट्रोडक्टरी पार्ट ले रहा हूँ, इंट्रोडक्शन है, लेकिन फिर भी हम जानेंगे कि आखिर है क्या। तो काइनेमेटिक्स होता क्या है, यहाँ पर आप देख रहे हो ये दो वर्ड हैं। एक वर्ड तो है काइन, काइन, और दूसरा आ रहा है मैटिक्स। काइनेमेटिक्स बेसिकली मैं यहाँ से कह सकता हूँ, काइन का मतलब तो होता है बेटा मोशन, काइन मीन्स मोशन, और matics means math. Means kinematics क्या हुआ, काइनेमेटिक्स बेसिकली वो मैथमेटिक्स है, वो चीज़ है जो हम मोशन को स्टडी करने के लिए यूज़ करते हैं। इसमें हम सारी कैलकुलेशंस करते हैं जो कि मैथ, जो कि मोशन को स्टडी करने के लिए चाहिए। जैसे हम डिस्प्ले डिस्टेंस कैलकुलेट करते हैं, हम डिस्प्लेसमेंट कैलकुलेट करते हैं, हमें वेलोसिटी कैलकुलेट करना होता है, एक्सेलरेशन कैलकुलेट करना होता है, स्पीड वेलोसिटी क्या है ये देखना होता है, average speed, average velocity, instantaneous speed, ये सारे काफ़ी सारे कॉन्सेप्ट आते हैं धीरे धीरे करके।
और भी कॉन्सेप्ट आते हैं, जैसे हम लोग सिंगल डायमेंशन में चल रहे हैं, हम सर्किल में चल रहे हैं, हम लोग रोटेशन कर रहे हैं, हम प्रोजेक्टाइल मोशन कर रहे हैं, कई चीज़ें आएंगी हम लोग, लेकिन उसमें जितना भी यूज़ होगा, जितना भी हम पढ़ेंगे, वो सारी चीज़ें किस में आएंगी? काइनेमेटिक्स में। मैं अभी इंट्रोडक्टरी आपको ये चीज़ें लूँगा कि what is kinematics क्या है और कैसे कैसे हम अपनी इस चीज़ को आगे पढ़ सकते हैं। तो बेसिकली फिजिक्स में सबसे पहले हम कहते हैं ना फिजिक्स पढ़ रहे हैं, physics is the law of nature, nature का साइंस है ये सारा। तो फिजिक्स की एक ब्रांच है, फिजिक्स की एक ब्रांच है जिसको हम कहते हैं मैकेनिक्स। मैकेनिक्स, और इस मैकेनिक्स के बेटा तीन पार्ट होते हैं। There are three parts of this mechanics. One मैं कह रहा हूं स्टैटिक्स, सेकंड मैंने नाम दिया काइनेमेटिक्स, और थर्ड मैंने कहा डायनामिक्स। अब मैं इन तीनों के विषय में बातें करूंगा। In all these three things हम इन सबको जानने की कोशिश करेंगे। सबसे पहले पॉइंट लेता हूं स्टैटिक्स का। स्टैटिक्स का मतलब होता है हिंदी में स्थिति विज्ञान, मींस किसी चीज की पोजीशन के विषय में नॉलेज को हासिल करना। लाइक like अगर ये एक बेस है, इसके ऊपर मैंने मार्कर रख दिया, अब ये मार्कर रेस्ट पर है, ये रेस्ट पर क्यों है? पहली चीज आती है why this marker is at rest, या ये बॉडी रेस्ट पर क्यों है। उसका रीजन क्या होगा कि इस मार्कर के द्वारा मेरे हाथ पर एक फोर्स लग रहा है नीचे की तरफ, और मेरे हाथ के द्वारा मार्कर पर एक फोर्स लग रहा है ऊपर की तरफ। If these two force, one force first is applied by the marker on my hand downward direction, second by the hand on the marker in upward direction, that is reaction. अगर ये दोनों फोर्स इक्वल हैं तो बॉडी रेस्ट में है। मींस यहां पर हम क्या चीज पढ़ते हैं, यहां हम पढ़ते हैं बॉडी का रेस्ट पर होना, कि वो रेस्ट पर क्यों है, कैसे है। मींस ये भी कह सकते हैं हम यहाँ पढ़ते हैं equilibrium of force. Equilibrium force का मतलब होता है नेट फोर्स जहां जीरो हो जाए, वो जगह, वो कंडीशंस जहां पर नेट फोर्स जीरो हो जाता है। फॉर एग्जांपल, जैसे मैंने बात की थी अभी मार्कर की हमने ली, ये एक बॉडी हुआ, इसके ऊपर मैंने एक बॉडी ये रख दिया, अभी भी ये रेस्ट पे है और इस पे रेस्ट पे होने का मतलब क्या है कि मार्कर डस्टर के ऊपर डाउनवर्ड डायरेक्शन में फोर्स लगा रहा है, डस्टर मार्कर के ऊपर अपवर्ड डायरेक्शन में फोर्स लगा रहा है। थर्ड, इसी को मैं सिस्टम ऑफ बॉडी कर देता हूं इस तरह से। ये थ्री बॉडीज हो गई, one is marker, second is duster and third is my hand. ये तीनों बॉडीज हैं और तीनों ही रेस्ट पर हैं। मींस मार्कर डस्टर पे फोर्स लगा रहा है, डस्टर मार्कर पे लगाता है, इक्विलिब्रियम क्रिएट होता है, मोशन नहीं होता। सेकंड, डस्टर मेरे हाथ पर फोर्स लगा रहा है डाउनवर्ड डायरेक्शन में, हैंड डस्टर पे फोर्स लगा रहा है अपवर्ड डायरेक्शन में, अगेन मोशन नहीं है, मींस दोनों फोर्सेस इक्विलिब्रियम क्रिएट कर रहे हैं। तो फिजिक्स की वो ब्रांच जहां पर बॉडी रेस्ट पर होती है और बॉडी पर लगने वाले काफ़ी सारे फोर्स भी हों तो भी नेट फोर्स अगर जीरो होता है तो बॉडी रेस्ट पर होगी, इक्विलिब्रियम में होगी। वहां पर जिस साइंस से हम पढ़ते हैं that is called statics. उस ब्रांच को हम कहते हैं स्टैटिक्स। नेक्स्ट is kinematics, जिसको आज हम शुरू करेंगे कि काइनेमेटिक्स क्या होता है। तो काइनेमेटिक्स में मैं, जैसे कि हम पहले भी अभी थोड़ी देर पहले बात कर रहे थे कि काइनेमेटिक्स में हम लोग पढ़ते हैं वेलोसिटी, काइनेमेटिक्स में हम पढ़ते हैं डिस्टेंस, काइनेमेटिक्स में हम पढ़ते हैं डिस्प्लेसमेंट, काइनेमेटिक्स में ये सारी चीज़ें हम धीरे धीरे पढ़ते चले जाते हैं अलग अलग तरह के मोशंस के लिए। लेकिन कहीं पर भी हमने मोशन क्यों हुआ, कॉज का स्टडी नहीं किया। Means the study of motion without its cause. हम मोशन को तो लगातार पढ़ रहे हैं, वेलोसिटी पढ़ रहे हैं, एक्सेलरेशन पढ़ रहे हैं, डिस्टेंस पढ़ रहे हैं, डिस्प्लेसमेंट पढ़ रहे हैं, डायरेक्शंस पढ़ रहे हैं, किस डायरेक्शन में हो रहा है, बट हम ये नहीं देख रहे कि वो क्यों हो रहा है। तो the knowledge of motion, the knowledge of motion without its cause is known as kinematics. हम वो ब्रांच फिजिक्स की जिसमें ऑब्जेक्ट का मोशन पढ़ेंगे बिना उसके कॉज को डिस्कस किए। मींस हम यहाँ पर फोर्स को डिस्कस नहीं करेंगे, इसको हम नहीं करेंगे, उस ब्रांच को हम कहते हैं काइनेमेटिक्स। थर्ड वन डायनामिक्स। और डायनामिक्स के लिए क्या कहूँगा कि डायनामिक्स वो ब्रांच है जहां पर हम मोशन स्टडी करेंगे विद कॉज। हम मोशन पढ़ेंगे विद कॉज पढ़ेंगे, that is called dynamics. तो we study the motion, study of motion with cause.
ये कहलाता है हमारा डायनामिक्स। तो बाकी चीज़ें तो धीरे धीरे करके हमारी चलेंगी स्टडी। डायनामिक्स नेक्स्ट चैप्टर से हम पढ़ेंगे। आज इस चैप्टर में अभी जो हमारा शुरू होता है वो होता है काइनामेटिक्स। मीन्स इस लेक्चर से जो हमारी जर्नी शुरू होती है फिजिक्स की, वो चलती है काइनामेटिक्स पे। यहाँ पर मैं धीरे धीरे सारे कॉन्सेप्ट्स हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। वो कॉन्सेप्ट भी डिस्कस करेंगे जो आपके बोर्ड में आते हैं, वो कॉन्सेप्ट भी डिस्कस करेंगे जो नीट में आते हैं, वो कॉन्सेप्ट भी डिस्कस करेंगे जो और ऊपर आते हैं, एडवांस में आते हैं। सारे कॉन्सेप्ट्स हम लोग डिस्कस करेंगे, सारी बातें करेंगे। उसके लिए ज़रूरी है कि आप लोग मेरे साथ बने रहें और जितना कहा जाए उस चीज़ को एटलीस्ट वीडियो को देखने के बाद एक बार रिवाइज ज़रूर करें। तो सबसे पहले अब हम बात कर रहे हैं काइनामेटिक्स की, और काइनामेटिक्स में हम लोग लेते हैं मोशन। तो सबसे पहला जो पॉइंट आता है वो आता है एक रेस्ट का और मोशन का, कि रेस्ट क्या होता है, मोशन क्या होता है। बड़ा अलग सी बात है कि हम लोग ये पूछ रहे हैं रेस्ट क्या होता है, पर एक बार लाइन में बोलूँगा, अगर आपको समझ में आए तो सोचिए उसके विषय में। वैसे मैं अभी इसी लेक्चर में हम डिस्कस भी करेंगे। No body is absolutely at rest. मैंने क्या बोला कि दुनिया में कहीं भी कोई भी बॉडी एब्सोल्यूट रेस्ट पर नहीं होती है। कैसे नहीं होती, उस चीज को डिस्कस करते हैं। देखिए, अगर मैं आपके सामने बात करूं कि मैं यहाँ खड़ा हूं, वीडियो बना रहा हूं, आप लोग देख रहे हैं इजीली, आप भी रेस्ट पर सोच रहे हैं अपने आप को, मैं भी रेस्ट पर हूं, सामने एक कैमरे के सामने मेरी पोजीशन आ गई है। लेकिन अब इसको देखिए, इस रूम के अंदर मैं खड़ा हूं, रेस्ट पर हूं, लेकिन एक्चुअल में क्या हो रहा है कि ये एक अर्थ हो गई हमारी, और अर्थ पे मैं अगर यहां खड़ा हूं तो अर्थ रोटेट कर रही है ऐसे करके, और with the rotation of earth मेरी पोजीशन भी मूव कर रही है। तो हम कह सकते हैं इसका मतलब जो मेरी पोजीशन है वो रेस्ट पर ना होकर अर्थ के मोशन के साथ रोटेट कर रही है। तो पहला मोशन मैं कैसा कर रहा हूं, रोटेशन। चलिए आगे की बात करते हैं। एक तो मोशन ये कर रही है अर्थ, दूसरा ये भी कर रही है। इसको क्या कहते हैं बेटा? इसको कहते हैं रिवॉल्यूशन। तो मैं रोटेशन भी कर रहा हूं अर्थ के साथ साथ, और फिर सूरज के चारों ओर चक्कर भी काट रहे हैं, मींस रोटेशन रिवॉल्यूशन भी कर रहे हैं। तो अभी तक जो हम लोग सोच रहे थे कि हम भी रेस्ट पर, आप भी रेस्ट पर, ये बात तो खत्म। ना मैं रेस्ट पर हूं ना आप रेस्ट पर हैं। मैं भी रोटेट भी कर रहा हूं, रिवॉल्व भी कर रहा हूं, आप भी रोटेट कर रहे हैं, रिवॉल्व कर रहे हैं।
इसके आगे की भी बात करते हैं, क्योंकि हम लोग पढ़ते चले आ रहे हैं कि रेस्ट पर क्या है, तो हम कहते हैं कुछ भी रेस्ट पर नहीं है। सन की बात करते हैं हम, क्योंकि अर्थ किसके चारों ओर चक्कर काट रही है? सन के चारों ओर। क्या सन फिक्स है? वो भी फिक्स नहीं है। हम पढ़ते चले आ रहे हैं कि यूनिवर्स का साइज एक्सपेंड कर रहा है, हर चीज एक्सपेंड कर रही है। जब वो भी एक्सपेंड कर रही है it means fix वो भी नहीं है, वो भी फिक्स नहीं है। तो सन, सन क्या कर रहा है अपने भाई बहनों के साथ, वो भी मोशन पे है, हम उसके साथ मोशन पे हैं। तो each and everything is at rest, sorry each and everything is in motion. जितनी भी चीजें हैं वो सभी मोशन में हैं, nothing is at absolute rest. तो ये बात मैंने कही कि रेस्ट पर कोई चीज नहीं होती है। फिर भी हम बात कर रहे हैं रेस्ट की, तो फिर हम रेस्ट की बात क्यों कर रहे हैं? क्योंकि हम बात कर रहे हैं रेस्ट के रिलेटिवली रेस्ट की बात कर रहे हैं। एब्सोल्यूट रेस्ट पर नहीं होती, लेकिन रिलेटिवली रेस्ट पर होती है। उस चीज को समझने के लिए एक प्लेटफॉर्म को देखते हैं कि let us consider this is a compartment of a train. ये एक ट्रेन का कंपार्टमेंट है और इस कंपार्टमेंट में यहाँ पर आप बैठे हैं, एक जना बैठा है और यहाँ पर एक जन बैठे हैं, दो लोग बैठे हैं। तीसरा जन यहाँ है प्लेटफॉर्म पर। ये लोग अंदर हैं कंपार्टमेंट के और ये तीसरा जन प्लेटफॉर्म पर है। And train is moving in this direction, train move करना शुरू कर देती है। तो हम क्या देखते हैं बेटा कि इस पार्टिकल, इस बॉडी के लिए ये, इन दोनों के लिए कैसे हैं, रेस्ट पर हैं, क्योंकि ये प्लेटफॉर्म के अंदर अपनी जो पोजीशन है फिक्स बनाए हुए हैं, वहीं पर हैं, बैठे हैं, खा पी रहे हैं, ऐश कर रहे हैं। लेकिन ये जन के लिए क्या है, इसके लिए क्या है, ये this is an observer, और इसके लिए क्योंकि पूरी की पूरी ट्रेन मूव कर रही है तो ये क्या कहता है कि ये मोशन में है। तो बेसिकली रेस्ट और मोशन डिफाइन होता है रेस्पेक्टिव स्टडी में, रेस्पेक्टिव स्टडी में होता है। तो अब हम रेस्ट किसे कहेंगे, मोशन किसे कहेंगे, मैं बताता हूं इसको रिलेटिव स्टडी के टर्म पे। फिजिक्स में एक क्वांटिटी होती है जो लगातार चेंज हो रही है, and that quantity is called time. Time हमेशा चेंज होता रहता है, आपको भी पता है समय बड़ा बलवान, समय हमेशा चेंज हो रहा है। आज का समय जो निकल गया वो कभी वापस नहीं आएगा, ये हमेशा कहा जाता है। तो अब समय जब हमेशा चेंज होता है, टाइम ऑलवेज चेंज, तो क्या हुआ, अगर कोई बॉडी है, time t is equals to zero second पर भी यही थी, Time t is equals to 10 second पर भी यही है, टाइम 20 सेकेंड पर भी यही है। टाइम बढ़ता जा रहा है पर इसकी पोजीशन नहीं चेंज हो रही। It means this body is at rest. तो बेटा रेस्ट क्या हुआ? If the position of a body does not change with respect to surrounding and time, then the body is at rest. If the position of a body does not change with time, then what this is called, body is called at rest. Then body is at rest. अब बात करते हैं सेकंड की, यानी मोशन की। और मोशन में कब होगी बॉडी? जब टाइम के साथ उसकी पोजीशन भी चेंज हो रही हो। When the position change with respect to time, then the body is said to be in motion. If the position of a body changes with respect to time, then body is in motion. तब जो बॉडी होगी वो कैसी होगी? मोशन में होगी। तो this is all about rest and motion. अगर बॉडी रेस्ट पर है तो उसकी पोजीशन चेंज नहीं हो रही समय के साथ, और अगर बॉडी मोशन में है तो उसकी पोजीशन चेंज नहीं हो रही, चेंज हो रही है समय के साथ। तो अब हम आगे बात करते हैं कि फिजिक्स की लॉज किस पे डिपेंड करते हैं। अब जो फिजिक्स में जितने भी लॉज बने हुए हैं वो लॉज बने हैं पॉइंट मास ऑब्जेक्ट के ऊपर। मीन्स हम कह सकते हैं कि फिजिक्स में जब भी डिस्कशन होता है, एक होता है हमारा पॉइंट ऑब्जेक्ट और एक हम कहते हैं बॉडी। बॉडी क्या है? कॉम्बिनेशन ऑफ पार्टिकल्स, यानी बहुत सारे छोटे-छोटे पार्टिकल को मिलाने के बाद जो बनता है वो बना बॉडी। और पॉइंट मास ऑब्जेक्ट या पॉइंट ऑब्जेक्ट मीन्स जिसका साइज बहुत ज़्यादा छोटा हो, या ये कह सकते हैं जिसका साइज मोशन को या उस चीज को जिसको हम कैलकुलेट करना चाहते हैं उसको अफेक्ट ना करता हो। फॉर एग्जाम्पल एक छोटा सा क्वेश्चन मैं लेता हूँ, जैसे हम लोग नाइन्थ क्लास में आप लोगों ने किया था कि एक ट्रेन चल रही है और वो ट्रेन एक पिलर है, खंबा जैसे पिलर, उसके पास से जाती है।
तो आपने जो प्रॉब्लम होती थी कि ट्रेन को इस पिलर को क्रॉस करने में कितना टाइम लगेगा, हम इस टाइप की प्रॉब्लम करते थे। तो हम क्या करते थे कि ट्रेन जब इस पिलर के पास आया, यानी यहाँ से शुरू किया और जब क्रॉस करके यहाँ तक गया, तो complete length of the train लेते थे और उसको उसकी वेलोसिटी से डिवाइड कर देते थे, हमें टाइम आ जाता था। टाइम मीन्स वेलोसिटी, वो डिस्टेंस अपॉन वेलोसिटी किया, टाइम आ गया। लेकिन अगर उसी पिलर की जगह एक प्लेटफॉर्म हो जाए या दूसरी ट्रेन हो जाए, तो क्या हम उसको नेग्लेक्ट कर सकते थे? नहीं, तब तो हम दोनों ट्रेन की लेंथ को ऐड करते थे। तो यहाँ पर एक छोटी सी कॉन्सेप्ट क्या, छोटा सा कॉन्सेप्ट क्या निकलता है कि देखो जो पिलर है उसकी थिकनेस ट्रेन की लेंथ के रेस्पेक्ट में बहुत कम है, और इतनी कम है कि वो उस टाइम को अगर मैं उसमें थिकनेस को ऐड भी कर दूं ट्रेन में तो भी वो टाइम नेग्लिजिबल रहेगा, इसलिए हम उसे नेग्लेक्ट कर सकते हैं। तो वहाँ पिलर का साइज ट्रेन के रेस्पेक्ट में एक पॉइंट मास है। अगर मैं हूँ और मैं वन किलोमीटर दौड़ कहीं चला जाता हूँ, सैर करता हूँ या मूव करता हूँ, तो मेरे द्वारा चली गई डिस्टेंस मेरे अपने साइज के रेस्पेक्ट में बहुत बड़ी है। लेट इसका मतलब हुआ कि मेरा साइज यानी मैं एक पॉइंट मास ऑब्जेक्ट हूँ। थर्ड पॉइंट लेता हूँ, एक छोटा सा क्वेश्चन लेता हूँ, बड़ा इंपॉर्टेंट, बड़ा क्वेश्चन है थोड़ा सा, कि आप लोग बॉलिंग करते होंगे, क्रिकेट भी खेले होंगे, उसमें दो तरह की बॉलिंग होती है। एक स्विंग कराते हैं हम, फास्ट बॉलर होता है स्विंग कराता है, एक होता है स्पिनर, ऐसे करके उंगली फिंगर से अपने को हम रोटेट कराते हैं। तो क्वेश्चन मेरा ये है कि ड्यूरिंग द रोटेशन यानी स्पिनिंग ऑफ द बॉल जो होता है 22 यार्ड्स की पिच पर, वो जो स्पिन होता है ऐसे करता हुआ, क्या वो पॉइंट मास है? Ball is a point mass for the spin of spin motion, या वो पॉइंट मास नहीं है? एनसीईआरटी का क्वेश्चन है ये, और बड़ा सिंपल सा इसका लॉजिक इसमें लगा हुआ है। देखिए, अगर <clears throat> बॉल का साइज मैं एक ये लेता हूं और एक ये लेता हूं, एक मैंने छोटी बॉल ली और एक क्रिकेट बॉल ली, दोनों को रोटेट कराया ऐसे, तो क्या दोनों का स्पिन सेम होगा? दोनों का स्पिन सेम नहीं होगा। Means spin depends on the size, size के हिसाब से स्पिन चेंज होगा। और अगर साइज के हिसाब से स्पिन चेंज हो गया, it means size का इफेक्ट पड़ा।
और अगर साइन साइज का इफेक्ट पड़ता है स्पिन पर, जैसा कि हमने देखा कि एक बॉल छोटी थी एक बॉल बड़ी, और साइज का इफेक्ट अगर स्पिन पे पड़ता है, छोटा साइज है कम स्पिन हुई, बड़ा साइज है ज़्यादा स्पिन हुई, तो अगर साइज का इफेक्ट पड़ा इट मीन्स ये पॉइंट मास ऑब्जेक्ट नहीं है। तो जैसे हमने अभी तक पहले पढ़ा, पहले जाना कि एक पोल है या पिलर है, ट्रेन पास हो रही है, तो ट्रेन के साइज पर पिलर के साइज का कोई इफेक्ट नहीं है, हमने उसे पॉइंट मास ऑब्जेक्ट कहा। मैंने डिस्टेंस कवर किया, चाहे कितना ही डिस्टेंस कवर किया, अगर मेरे कवर्ड डिस्टेंस के रेस्पेक्ट में मेरा साइज बहुत कम है तो एक पॉइंट मास ऑब्जेक्ट हुआ। लेकिन इस स्पिन मोशन में जहां बॉल छोटी है बहुत, लेकिन अगर बॉल का साइज उसके स्पिन को इफेक्ट कर रहा है तो वो पॉइंट मास ऑब्जेक्ट नहीं है। तो आज के इस लेक्चर में हम लोगों ने जाना कि पॉइंट मास ऑब्जेक्ट क्या है, और मैकेनिक्स क्या है, काइनामेटिक्स क्या है, इसके पोर्शंस क्या हैं। नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग डिस्कस करेंगे टाइप्स ऑफ मोशन का और डिस्टेंस एंड डिस्प्लेसमेंट का। बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, बने रहिएगा साथ। Okay, thank you.